दोस्तों, आप लोगों ने बहुत सारे कमेंट किए थे कि सर पहला चैप्टर जो है उसको कंप्लीट कर दीजिए। तो देखिए, पहला जो चैप्टर था सुरक्षा संबंधी सावधानियां एवं प्राथमिक सहायता, इसका जो पहला चैप्टर था, दो भाग जो चैप्टर हम लोगों ने डेमो क्लास के रूप में देखा था। अगर आपने नहीं देखा है तो मैं इस वीडियो के सजेशन में आपको डाल दूंगा, आप उसको देख लीजिएगा। यह जो है हमारा तीसरे भाग का वीडियो है। इसमें हम लोग जो जानेंगे पोल या टावर पर कार्य करते समय क्या-क्या हमें सावधानियां बरतनी चाहिए। जो हमारा electric pole होता है, टावर होता है, उस पर हमें कैसे काम करना चाहिए। इसमें जो हमारा पहला नियम, पहला हमें इसमें सुरक्षा क्या बरतनी चाहिए कि जब भी आप, चूंकि क्या होता है, इलेक्ट्रिसिटी है, बिजली है, बहुत ही खतरनाक चीज़ होती है, तो इसमें जब भी आप किसी टावर पर इस तरह से काम करें, मान लीजिए हमारे टावर हैं इस तरह से, इसके ऊपर जब भी आप चढ़ें, काम करें, तो क्या होता है कि सप्लाई अगर चल रही होती है उसके बाद आप बंद करा करके ही आप उस पर काम करते हैं। तो उसमें आप एक चीज़ का ध्यान रखें कि हो सकता है थोड़ा बहुत इसमें मैग्नेटिक फील्ड बच गई हो और अगर आपने पकड़ा तो आपके साथ दुर्घटना हो सकती है। तो यहाँ पर आप एक विशेष प्रकार का दस्ताना आप जरूर पहने, जो हमारा रबर का दस्ताना, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, इस तरह से दस्ताने आते हैं मोटे से। इनको पहन करके आप यदि इन तारों को पकड़ेंगे या इस पोल पर काम करेंगे तो चूंकि ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी के होते हैं और टेस्टेड होते हैं हाई वोल्टेज पर, तो इससे जो शॉक लगने की संभावना ना के बराबर होती है। इसमें जो दूसरा है हमारा कि जितने भी आपके टूल्स हों, जब भी आप टावर पर काम करने के लिए जाएं तो जितने भी आपके टूल हों, चाहे आपका प्लास हो, चाहे आपका स्क्रू ड्राइवर हो, या जितनी भी चीज़ें हों, इन सभी पर इंसुलेशन जो हो वह प्रॉपर तरीके से होना चाहिए और उसको आप प्रॉपर तरीके से चेक भी कर लें। क्योंकि क्या होता है कि अक्सर लोग नॉर्मली जो यूज़ करते हैं, जो हमारे जो हमारे टूल्स होते हैं, उन्हीं को लेकर के वो टावर पे चले जाते हैं और उनका इंसुलेशन हो सकता है कुछ डैमेज हो। तो अगर आप वहाँ पर काम करते हैं, अगर इसका इंसुलेशन डैमेज हुआ तो हो सकता है आपके साथ दुर्घटना हो जाए। तो प्रॉपर तरीके का इंसुलेशन वाला औजार ही आप यूज़ करें, इस चीज़ का भी आप ध्यान रखें। जो तीसरा इसमें हमारा आता है कि प्रॉपर बैलेंस वाली सीढ़ी का ही उपयोग करें। जो हमारी सीढ़ी होती है वह आप नॉर्मली जो दो पैर से नीचे इस तरह से खड़ी हो जाती है ना, इस तरह से, उस सीढ़ी का उपयोग ना करें। इसमें क्या होता है कि इसके ये पैर खिसकने की भी संभावना होती है और इससे दुर्घटना हो सकती है। तो आप कभी भी क्या होता है कि अगर ये सरक गई सीढ़ी तो आप नीचे गिर जाएंगे, काफ़ी ऊंचाई पर यदि आप चढ़े हुए हैं। तो इस चीज़ का भी आप ध्यान रखें। जो चार पैर वाली सीढ़ी आती है ना, उस सीढ़ी का भी उपयोग करें, या फिर अगर आप इसी को भी उपयोग कर रहे हैं तो इसको प्रॉपर तरीके से सही से सेट कर दें और यहाँ पर एक व्यक्ति को खड़ा कर दें जो पैर लगा करके यहाँ पे खड़ा रहे, जिससे अगर सीढ़ी सरकती भी है तो वह वहाँ पर पैर लगाए खड़ा रहेगा, तो सिर्फ सीढ़ी सरकेगी नहीं। जो हमारा चौथा इसमें है कि लाइन बंद करके तीनों तारों पर एक चेन डाल दें, जिससे शॉर्ट सर्किट हो सकता, हो जाएगा और आप सेफ बच जाएंगे। देखिए क्या होता है कि जैसे इस तरह से हमारी तीनों लाइनें चल रही होती हैं, जब आप पोल पर काम करते हैं तो इस तरह से तीनों लाइनें होती हैं, आपने देखा भी होगा। इसमें आप क्या करें कि जब भी आप काम कर रहे हैं, मान लीजिए ये हमारा पोल है, ठीक है, ये हमारा पोल है, इस पोल पर आप चढ़ करके आप इस तरह से, ये हमारी मान लीजिए लाइन है, तो जो हमारी लाइन है वो मान लीजिए इस तरह से आ रही है, इस तरफ से आ रही है, ठीक, और इधर जा रही है। तो क्या होगा कि जब लाइन आ रही है जिस साइड से, उसी साइड में आप इस तरह से एक चेन डाल दें लोहे की, या कोई भी एक मोटा तार आप ले लें, उसको आप तीनों तारों पर डाल दें, तीनों तारों पे फंसा दें, तीनों तारों को शॉर्ट कर दें और उसका एक सिरा ला करके आप अर्थ कर दें। उससे क्या होगा कि अगर कोई गलती से या किसी इंटेंशन बस या किसी भी कारण से अगर कोई इस लाइन को ऑन भी करता है और आप कहाँ पे काम कर रहे हैं, यहाँ पर आप काम कर रहे हैं, तो क्या होगा कि जैसे ही सप्लाई आएगी और आप अपने से कम से कम दो मीटर की दूरी पर ही इसको शॉर्ट करें, इस चीज़ का भी आप ध्यान रखें। क्यों क्या होगा कि अगर किसी ने शॉर्ट सप्लाई चालू भी कर दी तो क्या होगा, यहाँ पर तीनों लाइनें शॉर्ट है तो वो ब्रेकर जो है हमारा ऑन नहीं होगा। उससे क्या होगा कि यहाँ तक सप्लाई आएगी ही नहीं, पहले ही शॉर्ट होकर के यहाँ पे सप्लाई तो आएगी ना, यहाँ तक सप्लाई आएगी, लेकिन चूंकि यहाँ पे तीनों फेज शॉर्ट हैं तो सप्लाई आप तक नहीं पहुंचेगी। तो उससे क्या होगा कि आप सेफ बच जाएंगे, ठीक है। इस चीज़ का भी आप ध्यान रखिएगा कि इधर से सप्लाई आ रही है तो यहाँ पे मत शॉर्ट करिएगा, क्योंकि क्या होगा कि सप्लाई तो पास हो जाएगी ना, और आप यहाँ पर काम कर रहे हो तो आपके साथ दुर्घटना हो जाएगी। जब इनकमर है जहां से सप्लाई आ रही है उसी के साइड में आपको शॉर्ट करना है। इस साइड से सप्लाई आ रही है तो इस आप अपने से यहाँ पर आप काम कर रहे हैं तो दो मीटर पहले आप यहाँ पर शॉर्ट कर दीजिए और उसको अर्थ के साथ जरूर जोड़ दीजिए, इस चीज़ का भी आप ध्यान रखिएगा। तो इस तरह से आप किसी इलेक्ट्रिक जो टावर होता है या पोल होता है उस पर आप काम करें, सप्लाई बंद, और ये सारी चीज़ें सप्लाई बंद करने के बाद ही आप करें, ऐसा नहीं है कि पहले ही आप जाके शॉर्ट करने लगें। पहले आप सप्लाई को बंद करवा दें, उसके बाद इन तीनों तारों को आप शॉर्ट करके अर्थ कर दें, तब आप पोल पर चढ़ें। इस चीज़ का भी आप ध्यान रखिएगा। अब जिसमें जो हमारा पांचवा पॉइंट आता है कि सेफ्टी बेल्ट का जरूर उपयोग करें। जब भी आप छः फीट के ऊपर जैसे ही आप चढ़ें, इस चीज़ का भी आप ध्यान रखें, दिमाग में रखें कि जैसे ही आप छः फीट के ऊपर चढ़ते हैं तो वहाँ पर आप सेफ्टी बेल्ट जरूर पहनें। सेफ्टी बेल्ट बहुत ही महत्वपूर्ण होता है और उसका क्या होता है, कुंडा आप अलग चीज़ में फंसाएं। ऐसा नहीं, कभी-कभी क्या होता है, लोग क्या करते हैं कि जिस सीढ़ी पे आप वो चढ़ करके काम कर रहे हैं उसी में उन्होंने कुंडे को फंसा दिया, जो सेफ्टी बेल्ट है उसका कुंडा वहीं फंसा दिया। तो क्या होता है, अगर आप कहीं से आप डिसबैलेंस हुए फिसले तो क्या होगा कि सीढ़ी में ही आपने फंसा रखा है तो आप तो गिरेंगे गिरेंगे, सीढ़ी भी आपके ऊपर गिर जाएगी। तो इस चीज़ का भी ध्यान रखिएगा कि जो कुंडा होता है उसको एक अलग चीज़ जो हमारा मजबूत होता है और आपकी सीढ़ी से अलग होता है उस पर जा करके आप इस कुंडे को फंसा दें। तो कि अगर किसी कारण से यदि आप गिरते हैं, फिसलते हैं, तो कुंडा जो है अलग जगह पे फंसा हुआ है, तो क्या होगा कि सेफ्टी बेल्ट बहुत मजबूत होता है और बहुत अच्छी तरीके से पहना भी जाता है। तो आप इस सेफ्टी बेल्ट की मदद से आप लटकते रहेंगे, झूलते रहेंगे, लेकिन आप नीचे नहीं गिरेंगे, ठीक है। तो सेफ्टी बेल्ट बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। तो आप क्या होगा कि आप दुर्घटना से बच जाएंगे। तो इस चीज़ का भी आप ध्यान रखिएगा कि सेफ्टी बेल्ट का जब भी आप उपयोग करें तो अलग जो कुंडा होता है या एंगल होता है वहां पर आप सेफ्टी बेल्ट का कुंडे को फंसा दें। तो ये तरीका होता है। जो हमारा छठा पॉइंट है इसमें कि सेफ्टी शू का आप उपयोग जरूर करें। क्या होता है कि जो हमारा इलेक्ट्रिक का सेफ्टी शू होता है उसका भी आप उपयोग जरूर करें, क्योंकि सेफ्टी शू जो होता है वो बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। उसकी जो सोल होती है वह हाई वोल्टेज पर उसका इंसुलेशन टेस्ट किया जाता है कि अगर किसी कारण से मान लीजिए कोई व्यक्ति काम कर रहा है और अगर वो लाइव पे काम कर रहा है तो यहाँ से वह लीकेज करंट ना निकलने पाए, लीकेज करंट इस जूते के माध्यम से ना जाने पाए। तो इस चीज़ का भी आप ध्यान रखिए। और देखिए electrical दो प्रकार के जो हमारे सेफ्टी शू आते हैं, एक मैकेनिकल आता है, एक electrical आता है। तो मैकेनिकल जो होता है वहाँ पे यहाँ पे आगे साइड में कटोरी होती है, तो वह स्टील की कटोरी डाली जाती है। लेकिन जो हमारा electrical का जो सेफ्टी शू होता है उसमें यहाँ पर आगे फाइबर की कटोरी डाली जाती है। तो आप फाइबर की कटोरी वाला ही सेफ्टी शू आप उपयोग करें और जो अच्छी कंपनी के जो हमारे सेफ्टी शू आते हैं उन्हीं का उपयोग करें। कोई लोकल कंपनी का आप सेफ्टी शू उपयोग ना करें, क्योंकि जो अच्छी कंपनियां होती हैं वो बाकायदा टेस्टेड सेफ्टी शू देती हैं और जो लोकल कंपनियां होती हैं उनके सेफ्टी शू पर कोई विश्वास, विशेष विश्वास नहीं होता है, उनके साथ दुर्घटना हो सकती है। तो इन चीज़ में आप देख लें कि जो हमारा सेफ्टी शू है वह प्रॉपर तरीके से इंसुलेटेड है कि नहीं है, और जब इंसुलेटेड हो तभी आप कहीं पर चढ़ करके आप काम करें, क्योंकि अगर आप सही से सुरक्षा का आप ध्यान नहीं देंगे तो आपके साथ बहुत बड़ी दुर्घटना हो जाएगी। तो ये है कुछ दोस्तों पोल या टावर पर कार्य करते समय जो सावधानियां हमें क्या-क्या बरतनी चाहिए। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो में। अगर इस वीडियो संबंधित यदि आपके मन में कोई कंफ्यूजन रह गई है, कोई क्वेरी रह गई है, तो उसको भी कमेंट करके जरूर बताइएगा इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में। और अगर हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा। नमस्कार दोस्तों।